नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते कुम बराशी वालों शब से पहले दोस्वों आप शबी को डहेर शारी बढ़ाई हैं और डहेर शारी शुब काम ना हैं तो दोस्वों जाकूराके शायां मार शके ना कोई जो भी होता है अच्छे के लिए ही होता है जो आपने तो अपने जुनकाल में यह बाते कई बार शुने होगी लेकिन दोसों आप शिभी को बता दे कि आने वाले दस दिनों में आप शिभी की जुनकाल में कुछ यह से ही गटनाएं मिलने वाली है कुछ यह से ही शदेश आप आपको मिलने वाले हैं जो कि दोस्तों आपको चौकाने वाले होंगे यूँ के हैं तो दोस्तों जो बाते में आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं जो खुशकबरियां याश में आपको मिलने वाली है जब दोस्तों इनके बारे में आप शुनेंगे तो दोस्तों खुश आपके दुखत भरी घड़ी का कर्मों का अफ़ाल मिले वाले हैं पिछले शमी जो भी आपने मेहनत किये हैं पिछले शमी के जो भी आपके अच्छे कर्म हैं यह कहें तो दोसों इनका ही भांडा याश में फूटेगा और आप शबी की जुनकाल को फिर से खुर्चियों से भ सक्षाइब याशुबाद वाले दस दिनों में आपके जुनकाल में जो भी होगा बहुत ही अच्छा होगा जेसं तो यह बघवान की ही मरजी है जो कि यह कि में आपको इतनी वड़ ही वहां पर किसी का नजर अवश होता है जो इस बात क्या ध्यान रखें और यह में भी जब आपको इतनी बड़ी कुछ कपरियां मिलने वाली तो कुछ लोग दोस्तों आपको नीचे गिराने का प्रयाच कर सकते हैं आपके ऊपर लांचन लगाने का प्रयाच करते हैं तो दोस् जो गरों की दित्य होगी इनके रिश्वार आपको कौन शी शाउधनिय को रखने होंगी कौन-कौन शी बड़ी कुछकपनी आश्मी मिलने वाली है जो कि श्वैंग इस वाल ही आपको देने वाले हैं तो दोस्तों इनके बारें बात करेंगे शाथ है आपके घर के महल में पा इनके बातें बहुत जदा काम आने वाली है कि लूंस्तों नसिब लिखा जा चुका है मोत कहां आएगी हो चुका है दाना-पानी मुकरर हो चुका है अब अगला जन्म कौन सब् sofort चुराशी का चक्र चवराशी के मुक्ति दोस्तों इन्दसוחолов के आपके करमों ने करना है य सारे वक्त अभी भी हैं जितना फैदा उठाश के उठा लें उठ तो एसे ही जाना है इस जहां से भजन शिम्रन भजन शिम्रन इस जग में हमारा पहला काम और शायद आगरी भी जिया दोसों तो दोसों आप भी अपनी जुनकाल में इन बातों का ध्यान रखें कि जहां भी आपको स्भेश्याओं का शाम ना करना पर रहरा हो। वहाँ दोस्तों इश्वर का अश्नलन करें वह नहीं की ज्यान बहस्ते हं और इनके लिए कमेंड बॉक्श में लें करें ना देठाब न देराधकरब। तो आई दोस्तों से की शाद बात करतें कि आने वाली दस दिरों में गरों की या बदलती चाल और भगवान की मर्जी के नुशार आपको कौन सी बड़ी खुशकबरिया मिलने वाली है दोस्तों ये शमय दौड़ दूप तता महनत के अदिता रहेगी परन्तु कार की शफलता आपकी धकान को भी ये शमय दूर कर देगी किसी जरुतमंद मिद्र की मदद से आत्मिक शांती की भी प्राप्ति होगी दोस्तों यह जो शमय है आपके लिए किसी रूचिपुर्ण कारी को करने में शमय वतित करें इसे दोस्तों आपको मांस्चिक दथा आत्मिक शुकुन की प्राप्ति होगी दोस्तों आपको बता दे के लिए किसी भी परकार की यातरा करने सी आपको बचना चाहिए क्योंकि दूस्तों इंसे कोई उतना अच्छा आपको लाब नहीं मिलेगा जितना आपस सोच रही है और इसको प्राद दूस्तों आपको विदा दे कि यह शुम्य आपके लिए स्मय होंगे आपके हर निल्ले क प्राप्त हो शकती है और यह जो आपके लिए फाइदमन होगी लेकिन दोस्तों किसी के मदद आपको प्राप्त हो शकती है मित्रों के शाथ आपके प्रति गलत भी बढ़ने के विज़े आपको दूख भी हो शकता है और इसको प्राद दूस्तों यह शुम्य आपके लिए बहुत अधिक उचित रहेगा घर की वैस्ता उचित बने रहेगी शादी दोस्तों में कुछ बूरी नियत के लोग आपके महान अनियों और आपमान का कारण भी बनेंगी इसलिए दोस्तों यह में नकात्मक पर्विडिति की लोगों से दूरी बना कर ही रखें यह आपके लि बातें आपके शाथ गलत हो रही है दोस्तों उन बातों के खिलाफ आवाज उठाना आपको इसमें शिखना पड़ सकता है क्योंकि दोस्तों यह में आप अपनी भावनों को अपने अंदर ही दबाकर रखने के वुज़शे ना आप पस्तितिवी में बदलाव देख पा रह दें कि दोस्तों यह में बहुत ही वैस्तम और फाइदमन दिंचरिया आपके लिए शाविट होंगे दोस्तों अपने उद्धिस्तियों का पूरा ध्यान रखें अवशी शफलता आपको प्राप्त होगी घर के रकरकावत था साथ सजा समद्दी कारियों में भी खुश्णम आपको बना कर रखें अर्थिक मामलों पर विसे ध्यान भी आपको देना चाहिए और इसको ब्राण दोस्तों यह शुमें आपके दिंचरिया के लिए आपको बता दें कि आप अपने दायत्यों के प्रभावशे जो लोग आपके खिलाप हैं दोस्तों आपको बता दें कि उनको भी आपके पक्ष में आपकर पाएंगे वह दोस्तों अपने ज्यान का और अनुभाव का पूरा इस्तुमाल यह में आपकर भी पाएंगे दोस्तों आपको बता दें कि दूसरों के मारदर्शक बनने के लिए वह दोस्तों यह शुमें आपको बहुत अधिक मेहनत करन बढ़ रहें से आपकी आर्थिक समस्या कम हो जाएगी किसी सम्मारों में जाने है तो आपको अमंत्रिन भी प्राप्त हो सकते हैं संतार के सिख्षा अधवा केरियर को लेकर कोई चिंदा आपकी दूर होगी और रिश्कुप्राण दूसरे यह शुमें आपको बता दें कि किस गिलीन दिन चकलिए सर्वकैर जो समीय हों कि दूस्तों आपके बता दें कि बार बार तक्लिपों का श्रामन होने की वेजर चТथ है आपके अंदर की जो सकार्तमक भावना है उनमें थोड़ी कमी हो रही है जिसी दूस्तों आपको आगे बढ़ने में कमी हो रही है शाधी दूस्तों जो लोग आपके करीब आने की कोशिक कर रहा है उनको अपने वायवास से दूर न ढगे ले यह आपके लिए शुमे बहतर होने वाले है इसको प्राहतों से अगर आपकी केरियर को लेकर बात करें तो दूस्तों इन्वेश मेनेजमेंट से जुड़े जो भी लोग हैं को बड़ा काम प्राप्स करने के लिए अधिक मेनत करने की आवश्चता होंगी इसको प्राहतों से सब्सक्राइब करें तो दोस्तों किसी उल्जन में भी आप एश्में पर सकती हैं वाईवसाय के लिए जो समय होगी दोस्तों आपको बदा दें कि वाईश्वाय में कुछ नए अनुमन आपको विक्सित होंगी प्रंतों उनकी उचित प्रिणाम मिलने में कुछ समय भी प्राप्ति होने वाली है और इसको प्रांतों से यह में आपकी लव लाइप करकर बात करें तो दोस्तों यह में अत्यदिक वैस्ता के बावजूत घर परिवार के लिए आपको शमय निकालना पारिविरिक शमन्दों को और अधिक मजबूत करेगा दोस्तों किसी मांगलिक का रिषमन्दी वजना भी ब सकती है माईला तो से ऒरण शुमय आपके लवाला की लिए आपके ले डियोय तो समय वहोगे कि कि ब्यवाईक शमंद यश्मे मदूर रहेंगे प्रन्तु मित्रों के शाथ अधिक मेल जोल रखना आपसी शमंदों में यश्मे परिशानियां उत्मा न कर सकता है तो दोसों इससे आप थोड़ी दूरी बनाने के कोशिश करें यह भी आपके लव लाइब करिए बैतरों शाथी दोस्तों घर का वातरण में भी बहुत अच्छा बदलाव आएगा घर प्रिवार में आशिव स्वाद्र तदा प्रेम बना रहेगा विप्रित परिस्तियों के करण प्रेम शमंदों में भी खटा सा सकते हैं तो दोस्तों इससे आप सावधान रहें श्वास्त के गर ब